मेगा उपीनियन पोल बता रहा है कि तीसरी बार मोधी सरकार आती दिखाई दे रही है जिन राज्यों में एंडिये के पिछड़ने की आशंका थी वहाँ अब हालात बदल चुके हैं लेकिन इन सभी के बीच प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी के सामने अभी कई चुनौतियां हैं जिनका सामना करना बाखी है नियूज 18 इंडिया के मेगा ओपिनियन सर्वे के नतीजों के मुदाबिक पेम मोधी के दस साल के नेत्रित्व पर लोगों ने भरोसा जटाया है इंडिये गठबंदन के एक जूटता के दावे खंड खंड होते नजर आ रहे हैं नियूज 18 इंडिया का ओपिनियन पोल तीसरी बार मोधी सरकार के आंकड़े बता रहा है ये ओपिनियन पोल एक लाख लोगों को लेकर किया गया है यहाँ आपको बीजे पी की बड़ी जीत या इंडिये का टारगट 400 नहीं दिखाएंगे यहाँ आपको दिखाएंगे मोधी जैसे सियासी युद्धा के सामने अब भी चुनौधिया क्या है कौन से वो राज्ये हैं जो मोधी के सामने चैलेंज बन कर खड़े हैं इन राज्यों में कमल खिलाने की कौन सी राणिती पर बीजे पी काम कर रही है क्योंकि जीत बड़ी चाहिए तो संघर्ष भी बहुत करना होगा हमने उपनियन पोल को आधार बना कर मोधी की चुनौधियों वाले आठ राज्यों मत्क लोग सभा की 205 सीटों का गड़ित लगाया है बीजे पी के पास इन राज्यों में अभी संताउन सीटे हैं यानि अभी बीजे पी के पास 148 सीटों पर बढ़ने की गुंजाईश है पंजाब पंजाब में कुल 13 सीटों में से कॉमरेस को सरवाहि 7 सीटे मिलती दिख रही हैं बोल के मताबिक यहां अंडिये और आम अभी पार्टी को 3-3 सीटे मिल सकती हैं पंजाब में लोग सभा की कुल 13 सीटों में से बीजे पी के पास सभी 2 हैं इंडि गटवंदन को 38 फिसदी वोट मिलने का अनुमान है जबके इंडिये को 13 फिसदी वोट मिल सकता है जबके अने को पंजाब में 49 फिसदी वोट मिलने का अनुमान है बीजे पी के पास यहां बढ़ने का चांस बहुत है लेकिन समिक्रान अब तक सटी नहीं बैठ पा रहा लिहाजा सही समय का इंतिजार है अब आते हैं ओडिशा ओडिशा में बीजेबी फ्रंट फूट पर खेल रही है ओडिशा में बेगा ओपिनियर पोल में लोगसभा की कुल 21 सीटों में से 13 सीटों पर NDA की उमिदवार जीत सकते ही जबकि कॉंगरिस के पास यहां निल बट्टा सनाटा ही होगा वही आठ अन्य उमिदवारों की जीत की संभावना है अगर तमिलाडू की 49 लोगसभा सीटों पर हुए मेगा ओपिनियर पोल की बात करें तो 49 में से NDA को 5 सीटे मिलने का अनुमान है जो वाकई बीजेपी और NDA के लिए किसी चमतकार से कम साबित नहीं होगा वहीं इंडी गटबंदर को 49 में से 30 सीटे मिलने का अनुमान है जबकि अन्य को 49 में से 4 सीटे मिल सकती है अगर वोट परतिशत की बात करें तो तमिलाडू में इंडीय को 13 परतिशत को वोट मिलने का अनुमान है राजी में सरकार नहीं होने के पावजूद पोल में सामने आया है कि कुल 28 लोग स्वा सीटों में से बीजेपी का एक बार फिर 25 सीटों पर कबजा हो सकता है तीन सीटें इंडी गडबंदन को यहां मिल सकती है तेलंगाना 2024 के आम चुनाम अडिये का कारवां बढ़ता हुआ दिख रहा है यहां भी कॉंगरिस की सरकार है लेकिन इंडी गडबंदन बीजेपी के पीशे दिख रहा है निउस एटीन इंडिया के मेगा ओपिनियन पोल के मुताबिक तेलंगाना में अडिये को आड़ सीटें मिलती दिख रही हैं जिबकि इंडी गडबंदन को छे सीटें तीन अन्वे के खाते में होंगी आंद्रप्रदेश 2019 में आद्रप्रदेश के 25 लोग सबा सीटों में से बीजेपी को एक भी सीट नहीं मिली लेकिन अब की बार गड़ी बदलता दिख रहा है चदरबाबु नाइडू की तिल गुदेशन पार्टी और पाउनकल लेंड की जन्द सेना के इंडीय में आने से समीकर्ण बदल गए है इंडीय को आद्रप्रदेश में 25 में से 18 सीटे मिली दिख रही है जबकि इंडीय कड़बंदर यहां जीरो पर है और 7 सीटे अने के खाते में जादी दिख रही है अब की बार दक्षन भारत को प्रधर्ण मतिने मोदी ने नाप दिया है सिर्फ तीन महीने में पिये मोदी ने दक्षन भारत की तीन बार यात्रा की फोकस वाले दो राज रहें केरल और तमिलाडू जिसका नतीज़ा भी दिख रहा है पार्टी इन दोनों राजों में जिस तरीखे से महनत कर रही है वो जरूर रंग लाएगा ये समझते हुए कि अब करनाटक में बीजेपी का राज नहीं है सत्ता बजलने के बाद राज जिकी राज भी थी बदली है 2019 के लोग सबह चुनाओं में बीजेपी ने 37 लिदे वोट के अधार पर 303 सीटों पर अपनी जीत का छंडा गाड़ा था बीजेपी ने पिये मुदी के नाव और काम के कारण 2014 के लोग सबह चुनाओं में कामयावी हासिल की थी इस बार का लक्ष बढ़ गया है जिस करन चुनोतियां पर बढ़ गई है पर देश का महौल देखके 370 सीटों का पहाड बीजेपी के लिए बहुत मुश्किल नहीं है और देश का सबसे बड़े मेगा उपीनियन पोल ने इंडिये गड़ बंधन की बंपर जीत का अनुमान लगाया अनुमानों के मुताविक प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी लगातार लगातार तीसरी बार प्रधान मंत्री बंद सकते हैं जबकि उपीनियन पोल में इंडिया का सफाया साफ नजर आ रहा है क्या तीसरी बार प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी एंडिये को प्रचंड बहुमत से जताने जा रहे हैं क्या बाकई में प्यम मूदी एंडिये को 400 प्लस सिंटे जिता कर आसानी से लगातार तीसरी बार देश के प्रधान मंत्री बन जाएंगे लोगसभा चुनाब 2024 की तारीखों का भले ही अभी एलान ना हुआ हो लेकिन इस वक्त देश भर में हुए मेगा उपिनियन पोल के अनुमानों से साबित होने लगा है कि देश में जबरदस्त मोदी लेहर चल रही है मेगा उपीनियन पोल के सर्वे के मुताबिक एक बार फिर प्रचंड बहुमत से मोधी सरकार बनने जा रही है ऐसा अनुमान है हमार को देश की सभी 543 लोग सभा सीटों पर हुए मेगा उपीनियन पोल के नतीजों के आधार पर दिखाने जा रहे हैं कि क्यों तीसरी बार मोधी सरकार बनने का अनुमान लगाया गया हम शुरुआत कर रहे हैं हिंदी बेल्ट के राज्यों से जहां सबसे ज्यादा एंडिये के पक्षमेट जनता ने वोट देने का मन बनाया 543 सीटों में से एंडिये को 411 सीटे मिलने का अनुमान है वहीं इंडिया गडबंधन को 543 में से सिर्फ 105 सीटे मिलने का ही अनुमान जबकि अन्य के खाते में 543 में से 27 सीटे आ रही है 2024 की लोगसभा चुनाव में न्यूज 18 के मेगा उपीनियन पोल के मुताबिक इंडिया गडबंधन का सफाया होने जा रहा है और प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी लगातार तीसरी बार देश के प्रधान मंत्री बनेंगे ऐसा अनुमान है हिंदी भाषा राज्यों में इंडिया को बंपर सीटे मिलने जा रही है ऐसा उपीनियन पोल के अनुमान से साफ नज़र आ रहा है सबसे पहले आप उत्तर प्रधेश की 80 लोग सभा सीटों का मेगा उपीनियन पोल देखिए जहां जनता ने खुलकर बीजेपी के नेतरत वाली एंडिये को जिताने का मन बना लिया है अपीनियन पोल के अनुमानों के मताबिक उत्तर प्रधेश की 80 में से 77 सीटे एंडिये को मिलने का अनुमान है जबकि इंडि गड़ बंधन को 2 सीटे मिलने का अनुमान साथी अन्ये के खाते में महज 1 सीटा सकती है यूपी में इंडिये को 57 फीसदी वोट मिलने का अनुमान तो वहीं इंडि गड़ बंधन को 26 फीसदी वोट मिलने का अनुमान है और अन्ये को 17 फीसदी वोट मिलने का ही अनुमान अब बात करते हैं बिहार की जहां इंडिये में शामिल नितीश की जेडियू समेत कई पार्टियां शांदार जीत दर्ज करने जा रही है बिहार की 40 लोगसभा सीटों पर हुए मेगा उपीनियन पोल के मुताबिक बीजेपी के नेतरतु वाले इंडिये को 40 में से 38 सीटे मिलने जा रही है जबकि इंडिये को 40 में से केवल 2 सीटे मिल सकती है साथी अन्य को एक भी सीट नहीं मिलेगी अगर वोट प्रतिशत की बात करें तो पिहार में इंडिये को 58 फीसदी वोट मिलेंगी जबकि इंडिये को सिर्फ 28 फीसदी वोट मिल सकता है अब आप 29 लोग सभा सीटों वाले मध्ये प्रदेश का मेगा उपिनियन पौल भी जान लीजी यहाँ एंडिये को 29 में से 28 सीटे मिलने का अनुमान है जबकि इंडिये को 29 में से सर्फ एक सीट मिलने का ही अनुमान साथी अन्य के पास एक भी सीट ना आने का अनुमान अगर वोट प्रतिशत की बात करें तो इंडिये को MP में 58 फीसदी वोट मिल सकता है जबकि इंडी गड़ बंधन को 38 फीसदी वोट मिलने का अनुमान और अन्य को 7 फीसदी वोट मिलने का अनुमान है झाल झाल